दोस्तों, Modi साहब ने रेलवे सेक्टर में जो क्रांतिकारी कदम उठाया है उसकी चर्चा तो हम करेंगे, लेकिन साथ में आप देख लीजिए द्रोणाचार्य को धड़ाधड़ ऑर्डर मिल रहे हैं ड्रोन एक्सपोर्ट का, साथ में एग्रीकल्चर ड्रोन का भी ऑर्डर मिला है। ये कंपनी तेज गति से ग्रो कर रही है। ड्रोन के धंधे में असीम संभावनाएं हैं, ना सिर्फ घरेलू बल्कि एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज हैं। आप देख लीजिए भारतीय कंपनियां उनको हार्नेस भी कर रही हैं। ड्रोन कंपनियों की चर्चा इसलिए भी आज हम कर रहे हैं मान्यवर, क्योंकि इनके शेयर्स कंसोलिडेट हो रहे हैं। द्रोणाचार्य कंपनी का जब आईपीओ आया था तब पूरी पब्लिक को चढ़ चढ़कर इसे खरीदना था। आज देख लीजिए ऑर्डर जीत रहे हैं, फिर भी खरीदने वाले लोग ढूंढे से भी नहीं मिल रहे हैं। द्रोणाचार्य छोड़ दीजिए, आप आइडिया फोर्ज को देख लीजिए, इस शेयर में भी यही हालत है, बहुत नीचे गिरे हुए हैं। तो मान्यवर, शेयर बैठा है, धंधा नहीं बैठा है अभी तक, इसलिए इन कंपनियों पर नजर रखें। चार्ट पर जब Mahalaksmi ji का आदेश हो तब उसके अनुसार अच्छी कंपनियों को सस्ते और वाजिब दाम में खरीदने की योजना बनाएं। अगर आपको ड्रोन धंधा पसंद आता है तो। हम लोग लालच खरीदते नहीं हैं, लेकिन डर खरीदने के लिए तैयार बैठे हैं। तो ड्रोन कंपनियों पर Mahalaksmi ji के साक्षात और सजीव आदेश का इंतजार कीजिए। रही बात दोस्तों, आज से पांच दस दिन पहले हमने बहुत गालियां खाई हैं आईआरएफसी आरवीएनएल के केस में। लोगों को चेता रहे थे कि भैया जी बेच लो बेच लो, प्रॉफिट बुक कर लीजिए, हम लोग लालच बेचते हैं खरीदते नहीं। लेकिन भैया जी लोगों के ऊपर तो खुमार चढ़ा हुआ था, परिणाम स्वरूप वो Railway Stocks में भी ट्रैप हो गए हैं। किंतु दोस्तों इस बैकग्राउंड में भी हम कहना चाहते हैं, Railway Stocks के ऊपर, रेलवे सेक्टर के ऊपर हम बुलिश हैं, क्योंकि Modi साहब लगातार निवेश को बढ़ा रहे हैं। आप स्वयं देख लीजिए, छह नए रेलवे प्रोजेक्ट्स को मंजूरी मिली है। मुद्दा यहां पर यह है कि Railway Stocks में अगर गिरावट आती है, नीचे के लेवल पर सस्ते दाम पर अच्छा माल मिलता है तो खरीदारी के मौके मिलेंगे। हम लोग लालच बेचते जरूर हैं, लेकिन साथ में डर खरीदते भी हैं। इसलिए मार्केट में जब डर का माहौल होगा, चार्ट पर Mahalaksmi ji अपने साक्षात और सजीव रूप में जब आपको मार्गदर्शन दें तो उसी के अनुसार आगे बढ़ें। रही बात टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की कलाएं सीख लीजिए, बड़े काम में आएंगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अभी के अभी Atmanirbhar investor futures and options course join कर लीजिएगा।